और ये सब दौड़ के आया है, देखिए ड्राई पैलेट सामने दे दिया है, तो ये लोग समझता है कब मैं खाना दे रहा हूँ। और ये देखिए मैंने प्रॉन्स भी दे दिया है। तो पूरा वीडियो को आप लोग देखिए कैसे मैं खाना देता हूँ, मेरा जो monstertank है उसमें आपको दिखाएंगे। तो hello everyone, welcome to bongaquaconnect. तो this is a video on the feeding of my monstertank जो छः फीट बाई दो फीट बाई दो फीट का है। तो ये आपको पूरा एकदम हम कैसे इनको खाना खिलाते हैं, जो मेरा रूटीन है, तो आपको वो समझ में आएगा। पहले तो मैं जो है इनको क्या होता है, बाकी जो मैं स्टिंगरे टैंक है उसमें ड्राई फ्रूट नहीं डालता हूँ, सिर्फ प्रॉन्स या झींगा या फिर, आ, आपको छोटा मच्छी वो डालता हूँ। यहाँ पे मैं क्या होता है, जो मछली है ना, पैरट्स है या फिर आपका नाइफ है या फिर डॉलर्स है, ईल है, एंडीचेरी है, तो एरवानस है, तो एनटीटी है, नॉर्दर्न थाई टाइगर, आईटी है, कैटफिश है। तो मैंने ड्राई फ्रूट्स देते हैं, जो कैटफिश वगैरह है सब कुछ ड्राई फ्रूट्स बहुत पसंद करते हैं, तो ड्राई फ्रूट्स मैंने दे दिया है। तो ये लोग आराम से देखिए खा रहा है सब, कोई नीचे भी खाएगा ऊपर भी खाएगा। तो थोड़ा क्या होगा, ये जो स्कैटर्ड हो जाता है, ये जो पूरा टीम है ना, ये नीचे भी आता है। देखिए सामने भी एक टॉकिंग कैट भी चला है, वहाँ पे रिप्सा कैट भी है, वहाँ पे जीराफ कैट भी है। तो ये आपको खिलाते खिलाते मैं क्या करूँगा, ये थोड़ा सा खा लेगा तो हम देंगे इसको प्रॉन्स। तो प्रॉन्स रेडी है, थोड़ा सा छोटा छोटा काट करके तो अच्छे से धो के हम लोग देते हैं। तो अभी हम लोग ये प्रॉन्स देने वाले हैं। तो चलिए इन लोगों को डालते हैं अभी प्रॉन्स। तो देखिए सब लोग एकदम ऊपर आ रहा है, ये मतलब हैबिट हो गया इन लोगों का, समझ रहा जाता है कि हाँ ठीक है अभी प्रॉन्स आने वाला है। सामने आ गया हूँ मैं प्रॉन्स लेके। अभी देखिए दाहिने तरफ दे दिया है, अब बाएं तरफ, मिडिल के तरफ, तीनों तरफ से मैं दे दिया हूँ। तो सब किसी को आसानी से खाना मिलेगा। और मैं इनफ जो खाना है देखिए मैं ड्राई फ्रूट भी या फिर प्रॉन्स भी देता हूँ, इसलिए मछली जो है ठीक ठाक आपका तंदुरुस्त रहता है। मेरा तो यहाँ पे मतलब चार साल, पाँच साल, सात साल का बहुत सारा मच्छी है, मैं छोटा छोटा लाया था। चैनल तो मैं ये जो bongaquaconnect हाल ही में आप लोगों के लिए तैयार किया है कि फ़िश को कैसे अच्छे से आप रख सकते हो, इसलिए इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो मैं पहले का वीडियो तो नहीं डाला था, ये सब बहुत ही छोटा लाया था। मैं, मैं दो हज़ार नौ से हॉबी कर रहा हूँ। और आप लोग मतलब <clears throat> क्या बोले, मेरा यहाँ पे जो जादवपुर में मैं मेरा जो रहते या फिर जो हॉबीस्ट में बहुत सारा दोस्त जानता है, मेरा जो पहला फिश है एकदम मिडिल में देखिए जो पैरट है सबसे बड़ा है, ये टू थाउजेंड नाइन का पैरट है मेरा। इससे मैंने मेरा हॉबी शुरू किया था। ये मेरे लिए बहुत ही प्राउड मोमेंट है कि वो अभी तक मेरा साथ है। उसका उम्र बारह से चौदह साल है। ये पूरा सामने जो मिडिल में है, ये टैंक बॉस है एकदम। मैं किसी को भाव भी नहीं देता और आसपास कोई ये उसका आता भी नहीं, क्योंकि जानता है कि ये सबसे पुराना है। घर का कोई भी मेंबर अगर सबसे बूढ़ा या फिर पुराना हो ना, जैसे आप लोगों के दादाजी या दादी, तो उनको सब रिस्पेक्ट दे के चलते हैं। तो यही बात है। तो देखिए आराम से सब लोग खाना खा ले। पीछे डिस्टिकोडस भी आप सब देख सकते हो। डिस्टिकोडस मैंने लाया था पाँच इंच, अभी ये एक फीट होने वाला है। तो ये अलग ही एक मज़ा है कि आप छोटा सा मच्छी ला के उसको पाल पोस के जब खिला के बड़ा करते हो ना, एक बच्चे को सोचिए उसका माँ बाप जब बड़ा करता है तो मतलब कैसा होता है एक अटैचमेंट। तो इन लोगों के साथ मेरा उतना अटैचमेंट है। तो सामने देखिए ये जो कैटफिश है, टॉकिंग कैट, ये भी एक खा लिया है प्रॉन। तो यही है मेरा डेली रूटीन। अब लोग बहुत सारे लोग बोल सकते हैं कि थोड़ा बहुत मछली इसमें आप दो चार कम कर सकते हो, ज़्यादा मछली है, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ अगर आप अच्छे से पानी को साफ करके रखोगे, पानी का क्वालिटी देखिए, सामने से पीछे आप मछली देख सकते हो, पानी में आप देख सकते हो ना, तो वाटर क्वालिटी आप समझ सकते हो। इसके ऊपर से मेरा मतलब छः फीट के लिए तीन फीट का मेरा सम फिल्ट्रेशन है, तो उसके अंदर मेरा जो मीडिया का टेन बैग्स मीडिया का बैग है उसमें, तो उसके अंदर मेरा दस से बारह स्पॉन्ज रहता है। उसके ऊपर एक आपका जो सॉक्स होता है जो आपको सामने देते हैं पानी जिससे थ्रू जाता है, तो ये सब मैं तो साफ करता रहता हूँ हफ्ते में। उसके ऊपर से पानी, ये जैसे मैंने खाना दिया, अभी मैं क्या करूँगा, पानी को थर्टी परसेंट फेंक दूंगा, फिर थर्टी परसेंट नया पानी मेरा जो स्टोर किया रहता है वो मैं ऐड करूँगा। तो मछली इस तरफ से ही मतलब आप हेल्दी रख सकते हो। मतलब दो चार मछली हो सकता है आप एक्वेरियम में ज़्यादा है, लेकिन आप कैसे मेंटेन कर रहे हो, उनको तंदुरुस्त रख रहे हो कि नहीं, वो ज़्यादा मैटर करता है। नहीं तो मैं बहुत सारा वीडियोस में देखा हूँ यूट्यूब में, चार फीट का टैंक में एक दो मछली है, लेकिन ऐसे ऐड कर रहा है या फिर ऐसा ख्याल नहीं रख रहा है, वो भी मर जा रहा है। तो ये सही बात नहीं है। आपको आपका नॉलेज इंपॉर्टेंट है, आप नॉलेज लीजिए, आप वीडियोस जितना हो यूट्यूब में बहुत सारा देखिए। मैं भी मेरा जो थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है आप लोगों के साथ शेयर इसलिए कर रहा हूँ कि आप लोग भी अच्छे से ये हॉबी को करिए। ये बहुत ही मज़ेदार हॉबी है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप सारा दिन बाद जब आके सामने बैठते हो ना और खाना देते हो, आराम से खाना खाता है ये लोग, चलता है आराम से, आप देख के बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी ये देखिए खाना लगभग कंप्लीट हो चुका है। खाना देखिए एक पर्टिकुलर आपको समझ आना चाहिए आपके फिश के लिए कितना खाना सही है। अब ज़्यादा ओवर फीडिंग कराओगे तो वो मतलब वो तो खा लेगा, वो तो समझेगा नहीं, लेकिन वो थोड़ा बहुत मतलब प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप उस हिसाब से ही खाना दीजिए। देखिए मैंने ड्राई फ्रूट भी दे दिया, पैलेट्स भी दे दिया, फिर आपका यहाँ पे जो प्रॉन्स है वो भी दे दिया, सब आराम से मतलब चार पाँच छः सात पीस तो खा लिया है, ठीक है। तो ये देखिए, ये मैंने पिछले वीडियो में तो स्टिंगरे का फीडिंग भी दिखाया था, कैसे फीडिंग लिया था सब लोग ने। तो ये मेरा जो और एक monstertank है मैं दिखाया। मेरा जो और एक अपकमिंग जो फ़िश रूम में आ रहा है, आपको मैं दिखाऊँगा बहुत ही जल्दी वीडियो में। तो उसके लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आप लोगों को इम्पोर्टेंट छोटा छोटा ये जो टिप्स है या फिर हेल्प मिलता रहे आप लोगों को। तो मेरा जो फ़िश रूम नया आने वाला है, उसका भी तैयारी अभी चल रहा है। तो लगभग एक महीने में तो आ ही जाएगा। तो मैं सब मछली को कैसे पाला जाता है एक साथ कम्युनिटी में आप कौन कौन से मछली रख रहे हो, वो सब मैं आपको दिखाऊँगा। So thank you for supporting the channel and thank you for watching the video.